डेंटिस्ट ने दांत उखाड़ा और तड़प-तड़पकर मर गई लड़की। महाराष्ट्र के पुणे से सटे पिंपरी चिंचवड़ में एक तेईस वर्षीय लड़की की दांत के इलाज के दौरान मौत हो गई। बताया जा रहा है कि लड़की दांतों में दांतों के ट्रीटमेंट के लिए अस्पताल में भर्ती हुई थी। इसी दौरान खून अधिक बह जाने से उसकी मौत हो गई। लड़की के परिजन उसकी मौत का जिम्मेदार डॉक्टर को बता बता रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक अनुसार धनश्री जाधव दांतों के दर्द के के पिछले कई माह से परेशान थी। उसका इलाज पिंपरी चिंचवड़ इलाके के स्टर्लिंग आयुर्वेदिक अस्पताल के अंतर्गत आने वाले डेंटल अस्पताल में चल रहा था। धनश्री की सर्जरी होने वाली थी, इसके लिए इसलिए वह आठ दिनों से स्टर्लिंग आयुर्वेदिक अस्पताल के डेंटल अस्पताल में भर्ती हुई थी। इलाज के दौरान अब जब धनश्री के दांत निकाले गए तो वह तड़प उठी। लगातार खून बह जाने से धनश्री की तबीयत बिगड़ गई और उसकी मौत भी हो गई। धनश्री की मौत मौत के बाद उसके माता पिता माता पिता ने इस बात का जमकर विरोध किया। उन्होंने अस्पताल प्रशासन के खिलाफ निगड़ी पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई। उनका आरोप है कि डॉक्टर की लापरवाही से धनश्री की मौत हो गई। हालांकि पुलिस का कहना है कि धनश्री की मौत मौत की सही वजह सामने नहीं आ पाई है। उसका पोस्टमार्टम किया जा रहा है। रिपोर्ट आने के बाद ही स्थिति स्पष्ट होगी। इस मामले में धनश्री की मौत के बाद पुलिस ने फिलहाल फिलहाल एक्सीडेंटल के हेल्थ का मामला दाखिल किया है। जांच अधिकारी तश, तश, सतीश पवार का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने का डॉक्टर पर कार्रवाई की जाएगी। डॉक्टर दंपति फरार है, जिसकी तलाश की जा रही है।